आज का हमारा टोपिक है कि हमने नंबर अफ आइडियल से निकालने हैं ZN में तो ZN में हमने क्या करना है नंबर अफ आइडियल से निकालने हैं और वो आइडियल कौन-कौन से होंगे वो बताने हैं ठीक है तो ideal में दो category आ जाएगी एक है maximal ideal और दूसरा क्या है prime ideal तो आज के lecture में हम कहा सिरफ maximal ideal और ideal को discuss करेंगे ठीक है तो इसको समझने के लिए हम पहले ideal की definition देखते है तो ideal की definition क्या कहती है r हमारे पास क्या एक ring है i क्या है i जो है subset of r है तो इस i को हम ideal of r कब कहेंगे या i को ideal in r कब कहेंगे जब मैं i से दो arbitrary element उठाऊं i से दो arbitrary element उठा लूँ तो एक element और दूसरे element का additive inverse ये क्या है ये दोनों operation लबने a minus b जो भी बनेगा a element ठीक है फिर क्या है दूसरे का additive inverse तो b ठीक है ये जो element बनेगा ये किसमें आना चाहिए i में चाहिए ठीक है तो ये हमारे पास first condition है और एक element मैं कोई भी arbitrary element उठाऊँ i से और कोई भी arbitrary element उठाऊँ मैं ring से ठीक है तो जहां पर जो dot है कोई भी composition हो composition हो सकती है तो मैं अभी फिलाल के लिए इसको product माल लेता हूँ कि अगर ये composition के अंडर आरे क्या है i में चला जाए तो इस i को हम क्या कहते है ideal of the ring कहते है ठीक है अगर अब ring क्या होती है दो type की होती है एक तो commotative ring होती है एक होती है non-comotative ठीक है अगर तो ring के बारे में कुछ नहीं पता अगर तो हमको ring की nature के बारे में नहीं पता है मैं इसकी commotative है कि non-comotative है तो जो मैं मान के चलता हूँ कि अगर non-comotative है तो इस ideal को हम क्या कहेंगे r कहां पे आ रहा है left side पे तो ये हमारा हो जाएगा left ideal अगर r हमारा right side पे आए और क्या है ये जो element ये इसको resultant जो element बनेगा वो भी किसमें आई में चला जाए यहां आर क्या रहा right side पे आ रहा तो ये हमारा left ideal बनेगा और ये हमारा क्या बनेगा right ideal बनेगा लेकिन अगर ये ring commotative हो गई तो आरे ER के साथ क्या करेगा commute करेगा तो उस case में चाहे आप left or right ideal क्या हो गया दोनों ही same हो जाएंगे क्या है ring जो हमारी क्या है commotative हो गई है तो ZN के बारे में हम discuss करना चाहरे है तो Z हमने हमको पहले ही पता है कि जो ZN है ये क्या होती है commotative ring होती है तो आज हम discuss क्या करेंगे एक तो ideal निकाले दूसरा क्या निकालेंगे maximal ideal ठीक है तो ZN हमको पता है ZN क्या होती है commotative ring होती है ठीक है अब हमको क्या निकालना है number of ideals निकाले पहले हम number of की कि इसके कितने ideals न बनेंगे तो formula क्या है number of ideals in ZN this is equal to number of positive divisors of N मतलब जितने N के positive divisor होंगे उतने ही ideal कितने का होंगे ZN में होंगे ठीक है तो इसको समझने के लिए हम क्या करते है एक Z3 ले ले लेते है Z3 क्या है एक ring है ठीक है और कौन सी ring है commotative ring है ठीक है अब अब यहाँ पे N क्या है हमारे पास 3 है ठीक है तो number of ideals in ZN अब देखो यहाँ पे N क्या है 3 है 3 के divisors क्या है एक तो 3 है एक तो क्या है 1 है तो हमारे पास 2 ही divisor है तो यहाँ पे हमने जितने divisors होंगे positive divisor ओ ही counting लिखनी है तो यहाँ हमने क्या लिख दिया 2 लिख दिया अब हमको बताना है कि इसमें कौन-कौन से होंगे जो इसके ideal बनेंगे ठीक है अब हम उसको समझते है तो आपने क्या करना है जो इसके divisor है क्योंकि यह cyclic group है तो यह divisor है तो जो पहला ideal होगा वो क्या होगा तो 3-3 को divide कर रहा है एक जो होगा 3 से generate होगा अब 3 से क्या अगर हमारे पास cyclic group है ठीक है अगर A दिया है तो यह A किस तरह generate होता है यह होता R A और R कहां से आता है ZN से आता है ठीक है अब यहाँ पर 3 है ठीक है R कहां से लेना हमने यहाँ पहाएगा For all R belongs to तो अब generated by 3 निकालना है तो आपने क्या करना है तो इस 3 को इस से multiply कर दिया तो पहला element क्या आगा है 0 इस 3 को इस से multiply कर दिया अब देखो जब 3 को 2 से multiply करेंगे तो क्या जागा 6 हम model क्या लगा रहे है 3 3 को 6 से divide कर रहे है आगे मेंडर हमारे पास क्या आएगा 0 जीरो हम अब जीरो हम अग्राद ही लिख सुके तो यहाँ पर क्या आगा यह खत्ब हो जाएगा यहाँ पर भी देखो यह 0 बन गया तो यह इस के आगे लेने का लिखी प्यूँख का होगा यह हमारे पास किया हा है यही यह पूरी रिंग या तो यही है तो आप यह चाहो फूर लगाको चेक कर सकते हो कि यह है या नहीं है यह फिस साइज मैं आप लोगों के लिए छोड़ रहा हाँ ठीक है कि आप चेक करिए कि यह अगल बंदा के लिए उपर वन डेफिनेशन लगाने पर ठीक है यह तो था को चाहो तो इस तरह में निकाल सकते हैं इन को हें घ्री होने था था करेक्ण मेंगे बशनेखेशना इक इंकांड़ बावर stop यहां पर भी पावर में जो है उसमें एक कर देंगे तो क्या आएगा टू इंटू टू यह कितना आ गया फोर यानि जो हमारे नंबर आप पॉस्टिव डिवाइजर बन रहे हैं वो कितने बन रहे हैं फोर तो यहां से काउंट कर सकते हैं एक दो ती चार अब यानि जेड़ सिक्स यह कितने बनेंगे चार ठीक है यहां से भी टो का सीधा फार्मूला भी लगा सकते हुआ कि अगर नंबर ओफ इस तरह हम जनलाइज कर सकते हैं नंबर ओफ आइडियल्स इन जेड एंड इस इकल टू टो टो एंड क्या है नंबर ओफ पॉस्टिव जणि जेड़ेट होगा one से क्या है इस one से इन सारे अलिमेंट को मुल्टिप्लाई कर दो तो यह सारे क्था आइडियल बनेगा वह हमारे पास क्या बनेगा जैड शिक्स अब आता है देखो next क्या टू से अब क्यों से क्या इनको मुल्टिप्लाई करते जाओ पहला एल्में हमारे पास कितना आ जागा जीरो तो यानि यह तो सैट है यहीं खतम हो गया ठीक है तो यह next करते है थ्री से जर्रेट होने वाला तो थ्री से देखो इसको multiply करो पहला एलिमेट तो जीरो नेक्स क्या गया थ्री अब देखो थ्री को टूल से करोगे 9 आ गया ठीक है अब 9 को अब दुख मॉडलों 6 है यानि 6 को आप 9 से divide करोगे तो कितना आएगा 3 आएगा रिमेंडर वो पहली आएगा ठीक को 4 से करोगे तो फिर 12 आ गया 6 जो है 12 को divide करता है रिमेंडर कितना आएगा जीरो आएगा तो इसलिए क्या अगर 3 को 5 से multiply करोगे तो 15 बनेगा तो 3 को हम 6 से divide करेंगे तो हमको क्या मिलेगा हमको रिमेंडर जो मिलेगा वो 3 मिलेगे ठीक है तो यह क्या होगा यहीं खतम हो ठीक है अब next 6 है अब 6 ही model हो है, ठीक है, तो पहला element तो चलो ठीक है, पहले 6 को 0 करेंगे तो यह 0 आ गया, बाकी जितने भी elements हैं, वो क्या, multiple of 6 हो गए, अगर multiple of 6 हो गए, तो 6 उसको divide कर सकता है, तो सारे के सारे element क्या हो जाएंगे, 0, set में तो हम एक बार ही लिखते हैं, एक element को, तो यह हमारे है, तो यह 0, 1, 2, 3, अब टू कहाए जाएगा, सबक तक जाएगा, अब देखो, यहाँ पर n कितना दिया, 8 दिया, 8 को हम प्राइम factorization में लिख सकते हैं, 2 की पावर, 3, अब क्या करेंगे, टौ n लगा दें, टौ n हमारे पास क्या आ जाएगा, टौ 2 की पावर, 3, तो according to formula क् 3, पावर में एक add up हो जाएगा, अफारे पास, 4 आ गया, यानि number of ideals, of, sorry, number of ideals in Z8, यह कितने बने हैं, 4 ठीक है, तो यह आप बना सकते हो, बनाना कैसे हैं, देखो, 8 के factors क्या हैं, मतलब 8 कि से divide होता है, एक तो 1 से, फिर 2 से, फिर 4 से, फिर किस से, 8 से, तो इसी तरह आप क्या चाओ, उसी तरह generate कर सकते हो, number of ideals, ठीक है, उसी तरह अगर आप से पूछा जाए, Z49 में कितने ideal होंगे, तो n को हम, n क्या है, 49, तो इसको आपने कहाए न, product of prime से लिखे देना, कि क्या बनेगा, 7 स्केर, ठीक है, तो तो n लिखा दो, तो n क्या हो एक add-up हो जागा, 2 plus 1 कितना आगा, 3, तो इसके क्या 3 ideal बनेगे, अब 49 के देख सकते हो, देखो divisors क्या क्या होगे, एक तो 1 होगा, एक 7 होगा, एक क्या होगा, 49 इटसल्फ होगा, तो 3 ही divisors बन रहे है, तो number of ideals in Z49, ये किसके बराबर होंगे, 3 के पराबर होंगे, ठीक है, तो ये हमने क्या किया, number of ideals निकाले Z के, और क्या सिखा, कि वो जो ideal है, वो कौन-कौन से होगे, देखो ideal यहाँ पर कौन-कौन से होगे, एक तो जो 1 से generate होगा, 1 से जो generate होगा, 1 सभी elements के साथ multiply होगा, तो यहाँ आपको क्या मिल जाएगा, Z49 ही मिल जाएगा, अब जो 7 से generate ह होगा, वो क्या होगा, 0, 7, 14, 21, 28, 35, 42, next क्या होगा, 49, 49 हमको again 0 मिल गी, जहाँ पर 0 मिल गी उसके बाद element रपीठ होने शुरू हो जाते हैं, तो यह क्या है, यह होगा, next 49 वाला बनाया है, तो क्यों model हो कितना चल रहा है, 49, तो जितने भी element बनेंगे, क्या बनेंगे, यह बनेंगे, यह 49 का multiple बन जाएंगे, तो 49 उनको divide करेगा, remainder कितना आएगा, आपके पास 0 है, तो यह हमने सीखा कि number of ideals और कौन से ideals होगे, यह हमने सीखा ZN में क्या होगा, ठीक है, अब बात करते हैं, maximal ideal गी, maximal ideal, ठीक है, तो में लेके लेँआ हो, अब र प्लस दो बा, इसका अ लूग एग ए्टे लूग, है यह दिलिक स्क्ता, let a this is not equal to r, bn, ideal of idea l, in r, then it is, said to be maximal ideal if there exists B B क्या है B भी आपके पास क्या है ideal है there exists ideal B which are also in R such that A जो है subset B का हो B जो है R का subset हो then either A जो है B के पराबर हो या फिर क्या हो B जो है R के पराबर हो ठीक है तो इसको दोबारा से समझते है maximum ideal किसको कहेंगे R हमारे पास एक commutative ring है A एक ideal है जो R के पराबर नहीं है then it is set to be maximal ideal अगर एक और ideal exist कर रहा है जो R में है जो A है B का subset हो जाए और B है R का subset हो जाए then क्या हो या तो A B के पराबर हो या फिर क्या हो B R के पराबर हो तब हम इस A को क्या कहेंगे maximal ideal है ठीक है तो इसको पहले छोटी सी example से समझते है या आखिर हम क्या है क्या रहे है ठीक है तो आपारा topic में क्या है ZN को मैं ZN को ही discuss करूँगा तो ZN हमको पता है यह क्या है एक commotative ring commotative ring का मतलब क्या है A B equal to BA for all A B belongs to Z ठीक है रिंग में क्या होती है अगर हम कहते हैं तो यह property satisfy होनी जोरूरी ठीक है तो अब maximal ideal को समझने के लिए तो देखो हमने क्या ले लिया Z4 ले लिया अब Z4 में देखो क्या element होगे एक तो 0 होगा 1 होगा 2 होगा 3 होगा ठीक है अब पहले अब लिख लेते हैं पहले formula की कितने maximum ideal होगे और वो कौन कौन से होगे उनको ढूलते हैं तो सबसे पहले क्या है क्या लिख लेते हैं कि number of maximal ideal in ZN ये किसके बराबर होगे number of prime divisors of N मतलब जितने N के prime divisor होगे उनको हमने count कर लेना उतने ही क्या होगे maximum ideal होगे ठीक है तो अगर मैं यहाँ बात करता हूँ 4 है N हमारा क्या है 4 है अब देखो इसके prime अगर मैं divisor देखो divisor कितने है 1 है 1 है 2 है 1 क्या है 4 है इतने prime divisors होगे अब prime divisors देखो इसमें कितना है जो 2 है यही prime divisor है 2 है 2 इसदा prime divisor और 4 लेकिन हमको क्या करने count करने की कितने ना कि 2 जो है उतने maximum ideal मनेंगे ठीक है तो हम यह count करने तो कितने prime divisor आ रहे एक prime divisor आ रहा है तो हम लिखेंगे number of maximal ideal in z4 तो कितने prime divisor आ रहे है एक ही आ रहे है तो क्या बनेगा एक रहे है ठीक है अब देखो last में अब हम इनको क्या यह चेक करना है कि देखो ideal total number of ideal की बात करूं तो total कितने ideal इसमें बन रहे है number of ideals in z4 तो देखो इसके कितने डिवाइजर है 3 तो number of ideals कितने बन रहे है 3 लेकिन maximum ideal कितने बन रहे है एक अब हमको यह तो बता लगया भी flexible ideal एक है लेकिन वो कौन सा होगा यह ढूड़ना तो इसके लिए हमने क्या थोड़ी चीछा lattice theory रगा नहीं तो देखो हमने क्या करना है यहाँ पर लिख लेना है order ठीक है अब देखो order में क्या है पहले सबसे highest से शुरू करना है तो 4 क्या लिखी है 4 ठीक है अब उससे lowest 4 से lowest क्या बनेगा 2 तो क्या 2 4 को divide करता है अगर answer yes है तो हम क्या अगर answer obviously yes है तो 4 को क्या लिखेंगे इसके नीचे लिखेंगे तो मतलब 2 को कहा लिखेंगे 4 के नीचे लिखेंगे अगर यह नहीं divide करता तो फिर हमने इसको किसी और तरीके से लिखना थे ठीक है अब देखो उसके 2 के बाद क्या आ रहा है 1 आ रहा है तो अगर 1 आ रहा है तो 1 क्या 2 को divide करता है yes 1 क्या 4 को divide करता है yes तो अगर 1 जो है 2 को भी divide कर रहा है 4 को भी divide कर रहा है तो इसको हम क्या लिखेंगे 1 के जी यहाँ एक तरह से क्या है Transitive Property लग रही है, अगर 1 2 को Divide कर रहा है, 2 4 को Divide कर रहा है तो 1 जो है, 4 को Divide करना चाहिए जो Number 3 अगर आपने पढ़ी है तो यह आपने पढ़ा होगा, if A Divide B and B Divide C this implies A Divide C, तो यह जो आप Lattice बना रहे हैं, इसमें Transitive Hold करनी चाहिए ठीक है? तो अब देखो, अब यह हमने क्या लिखा Order लिखा है, ठीक है? Order लिखा है, ठीक है, लेकिन हमको क्या चाहिए कौन सा Maximal Ideal बनाएगा, पहले देख लेए यह Ideal कौन कौन से बनाएगा, देखो आपने क्या करना है, यह Order 4 लिखा है तो यह कौन सा Ideal किस से जनरेट होगा, Order 4 का Ideal आपने क्या करना है, इस 4 को यह जो नंबर दिया है, इस से डिवाइड कर दो यहां में भाइचांस क्या है, 4 है, तो 4 को 4 से डिवाइड करोगे, आपको क्या मिलेगा, 1 तो यह जो 4 वाला है, Order वाला है, Ideal यह कहां से जनरेट होगा, 1 से, तो 1 वाला क्या बनेगा, 1 वाला तो क्या, देखो 1 यह आया है, इसको आपके सभी एलिमेंट से मल्टिप्लाइ कर दोगे, तो आपको क्या मिलेगा, Z4 ही मिलेगा ठीक है, अब Next क्या है, 2, Order इसका 2 है अब 2 को 4 को, यह जो है, इसको आप 2 से डिवाइड करोगे, तो आपको क्या मिलेगा, 2 तो यह जो Order 2 का Ideal है, यह किस से जनरेट होगा, 2 से, तो यह कौन सा होगा, देखो, इस 2 को, आप इससे मल्टिप्लाई करते जाओ, 2 0 के साथ मल्टिप्लाई होगा, तो 0 आगया 2, 1 के साथ मल्टिप्लाई होगा, तो 2 आगया, अब 2 जब इसके साथ मल्टिप्लाई होगा, 4 आगया, अब 4 मॉडलों है, तो 0 आजाएगा, 0 आगया, अब ठीक है, 0 आजरी लिखनी है, तो उसके पास जो Element होगे, रपीट होने शुरू हो जाएगा, दिखो, अगर मैं 2 को 3 से मल्टिप्लाई करना था हो, 6, तो 4 मॉडूलों होगे, 4 यानि 6 को आप 4 से डिवाइड करेंगे, रिमेंडर कितना आएगा, 2, तो 2 तो आजरी लिखने करें, तो यह हमारे पास यहां पर 1 के साथ 4 करेंगे तो 4, 4 बोडलों ले रहे हो, तो यह भी 0 हो जाएगा, यह भी 0, यह भी 0, क्योंकि सारे 4 के मल्टिपल बन रहे हैं, ठीक है, तो देखो, अब हमको इन में बताना है कि maximal ideal कौन सा होगा, ठीक है, अब definition में देखो, अब देखो, जो maximal ideal है, हम किसके बाए हैं, let R be a competitive ring, यह जो है R के बराबर नहीं होना चाहिए, इस ideal को हम maximum ideal कब पहेंगे, जब एक और ideal exist करें, यह जो है B का subset हो जाए और B R का subset हो जाए, A क्या होना चाहिए, B के बराबर और B क्या होना चाहिए, R के बराबर, तो एक बात तो हमको यहाँ definition से clear होगी, कि जो maximum ideal है, वो क्या है, जो given ring है, उसके बराबर कभी नहीं होगा, by definition, ठीक है, तो यानि अगर मैं यहाँ बात करता हूँ, Z4 की, तो यह क्या हो गया, main ring ही हो गयी, तो यानि यह हमारा maximum ideal नहीं हो सकता, क्यों, by definition, definition में हमने क्या लिखा, A को हम क्या करें, maximum ideal, A not equal to R, R हमारा यहाँ पे क्या है, Z4 है, ठीक है, तो Z4 हमारा maximum ideal नहीं हो सकता, ठीक है, अब बात करते हैं, इसकी, तो यह देखो, क्या यह maximal ideal हो सकता है, तो देखो, इसको मैं I1 नाम दे दा, तो I1 में क्या है, 0, अब देखो, इस वाले इसको मैंने I1 नाम दे दिया, इसको मैंने क्या किया है, I2 नाम दे दिया, ठीक है, i2 क्या है? 0, 2 अब देखो, clearly you can say i1 contain in i2 and i2 contain in z4 ठीक है? अब देखो, ये condition तो होगी ठीक है? but i1 not equal to i2 and i2 not equal to z4 अब ये by definition, देखो, क्या कहता है? कि अगर, ये जो a है इसको हम maximum ideal करता हैंगे जब एक ideal exist करेगा b जो a को contain करता हो और b r में contain हो तो क्या होना चाहिए? a b के बराबर हो जाए या फिर b r के बराबर हो जाए ठीक है? लेकिन यहाँ पर देखो i1 में क्या? ये आ रहा i2 में ये आ रहा तो i1, i2 में तो contain है लेकिन ये दोनों बराबर नहीं क्योंकि इसका order 2 है इसका order 1 है इसमें 2 element है इसमें 1 element है और i2, z4 के बराबर भी नहीं है इसमें 2 element है और इसमें कितने? 4 element है तो इसका मतलब यह हो गया जो जीरो है is not a maximal ideal वैसे ideal तो है लेकिन maximal ideal नहीं अब देखो अब रहा गया हमारे पास क्या है यह बना था 4 2 और 1 यह क्या था यह बना था यह तो बन सकता यह भी इससे बना फोर से ऩए यह भी जीरो यह भी नहीं बन सकता अब रह गया तू अब देखो two के उपर देखो यह हो नहीं सकता आइडियल लिंग यह तो हो नहीं सकती जेड pouvoir यह भाइ अब हमारे पास क्या बन गया जो ideal इस से generate हो यह किस से generate हुआ है तू से ठीक है तो यह का 0,2 लेकिन इसके उपर तो कोई ideal ही नहीं नहीं जो इसको contain करता हो तूपकि यह तो हो नहीं सकता तूपकि यह by definition होगा नहीं तो जानी इसके उपर कोई ideal नहीं है ठीक है तो इसका मतलब है यह जो ideal है यह क्या हो गया हमारा maximum जाए तो जानी क्या है जो टू से generated है तू से generated है जीरो कॉमा टू यह हमारा क्या हो गया maximal ideal हो गया है ठीक है अब उपर देखो हमने क्या क्या लिखा था अब देखो number of maximum ideal इंजाइड है number of prime divisors हो जहां चार का कितना है एक ही है ठीक है चार का प्राइम डिवाइजर क्या है टू है अगर इसको काउंट करें तो कितने बने और प्राइम डिवाइजर चार के एक ही बन रहा है वह कुंसा है? 2 है. Number of maximal ideal in Z4 कितने बनेंगे? 1 ही बनेगा. तो वो भी हमने निकाल लिया इस lattice बना के यह क्या बनेगा? 1 ही बनेगा. वो क्या होगा? 2 होगा. खीक है? अब एक और देखते हैं. जैसे हम Z8 ले लेते हैं. अब यहाँ पर हमको क्या बताना? maximum ideal. तो maximum देखो N है यहाँ पर हमारा क्या? 8. अब इसको prime की form में लेख सकते हैं. product of prime 2 raised to power 3 बन रहा है. तो number of prime divisors 8 के कितने हैं? देखो एक ही बनेगा. वो क्या हो? कुंसा होगा? 2. यानि क्या number of maximal ideal in Z8. यतने prime divisor होगे? उतने ही होगा. तो इसमें prime divisor हमको 8 की कितने मिलेंगे? एक ही मिलेगा. वो कुंसा होगा? 2. लेकिन हमने यहाँ पर counting लिखनी है. तो कि यहाँ पर क्या लिखेंगे? 1. number of कि यहाँ लिख लेते हैं? because number of number of prime divisors of 8 are 1. ठीक है? कितने divisor, 8 के prime divisor कितने आए? 1. ठीक है? कि मतलब divisor हम गिने तो कितने बने? यह कितने बनने? एक बनने है. और divisor कौन साइड? 2. ठीक है? अब देखो, अब क्या करना है हमने? 8 के divisor लिख लो. क्योंकि maximum हम आइडल बनाना है? तो 8 के divisor देखो, एक तो 8 होगा, एक 4 होगा, एक 2 होगा, और एक क्या होगा? ठीक होगा. तो सबसे पहले अब हमने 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 ह है ठीक है अब क्या करना हमने यह लिखना कि यह किस किस से किस element से generate होगे तो 8 को जब 8 से divide करोगे यहां आपको मिलेगा generator क्या मिलेगा 1 1 से कि में क्या मिलेगा z8 ही मिलेगा by definition यह हमारा prime ideal sorry maximal ideal नहीं हो सकता ठीक है अब 4 की बात करते हैं ठीक है 4 देखो किस से generate हुआ अब 8 को जब आप 4 से divide करोगे तो यहां मिलेगा आपको 2 अब 10 में कौन कितने element होगे 0 2 4 6 अब देखो next element क्या आ जाएगा 8 8 आ गया तो 4 को हमारा क्या है 8 यहां पर क्या है 0 आ जाएगा तो रपीट होने शुरू हो गया इसका order देख सकते हो कितना 4 यह है अब next क्या है इस 2 को आपने इस 8 को 2 से divide कर जाना तो आपको क्या generator मिल जाएगा 4 अब 4 में देखो कौन से element 4 से generator में जेख तो 0 हो गया फिर क्या गया 4 next क्या हो जाएगा 8 यानि model हमारा 8 है तो बाती उसके बाद रपीट होने शुरू हो जाएगे तो मतलब 0 4 ही बनेगा इसका order और 1 में हमको क्या मिलेगा अब देखो 8 को जब हम 1 से दिवाइड करेंगे तो यहां पर कौन से लेगा 8 मिलेगा ठीक है यह मेरे पास क्या बनेगा अगर मैं कहूं कि यह maximum ideal है तो देखो क्या यह होगा maximum ideal यह जो 04 है इसमें contain और यह वाला जो set है देखो मैं इसको इसको इसे लिए लिए लेता हूं इसको आइडील की definition क्या करती maximum ideal की तो वह कहता है कि i1 देखो आइवन किसमें clearly क्या है i2 में contain है ठीक है और i2 किसमें करते हैं है NZ8 में चाहए है अब I1 मैक्सिमुम Iдел कब होगा जब क्या या तो I1 I2 के बराबर हो जाвал या I2 Z8 के बराबर होसकता है या हमारा maximal idle नहीं हो सकता है यह तो पहले ही कहा है जो कि by definition maximal idle z date हो नहीं सकता अब बच गया इस से generate हुआ जो 2 से generate हुआ और इसका order क्या है 4 2 से generate हुआ यह हमारे पास अब देखो इसके उपर तो कोई है नहीं जो ideal जो इसको contain करता हो यह हो नहीं सकता contain तो कर रहा है लेकिन यह क्या by definition यह जाड डेट नहीं हो सकता तो हमारे पास यही बच गया तो यानि जो हमारा maximal idle होगा यह क्या होगा यह होगा ठीक है तो again next देखते हैं अब यहाँ पर हम कर रहे है z6 अब इसमें भी हमको क्या कर रहा है अब देखो यहाँ पर 6 के प्राइम फेक्टर कितने बने है दो बन रहे है तो दिखेंगे number of maximal ideal in z6 6 के प्राइम डिवाइजर कितने है दो यहाँ दिखेंगे दो बने है तो अब कौन कौन से होगे जो दो होगे ठीक है अब क्या करना है 6 के आप फेक्टर्स लिख्ट लो 6 का फेक्टर eaker 6 होगा फिर क्या होगा 3 होगा 2 हो सकता है धीक है अब देखो सबसे पहले आपके क्या करना है यहाँ लिखना है न ओधा लै्टिज क्ला और सबसे पहले जो बिगगर है क्या 2 3 को डिवाइड कर रहा है, नहीं, 2 3 को डिवाइड करेगा हैं, क्या 2 6 को डिवाइड कर रहा है, हाँ कर रहा है, लेकिन 2 जो है 3 को डिवाइड नहीं कर रहा है, तो हम 2 को इसके नीचे नहीं लिखेंगे, यानि 2 क्या है, 6 को डिवाइड कर रहा है, तो यानि 2 को हम को डिवाइड कर रहा है, and B क्या है, C को डिवाइड कर रहा है, और this implies A, C को डिवाइड कर रहा है, ठीक है, तो यहां देखो, लेकिन यहां पर क्या है, 2 जो है, 3 को डिवाइड नहीं कर रहा है, लेकिन 2 जो है, 6 को डिवाइड कर रहा है, तो इसकी हमने अलग ब्रांच निका ओर दिन राली अब दिखो इसके बाद क्या था वन जो वन है two को भी टिवाइड कर भी दिवाइड कर रहा है आप द्खो यह हमारा क्या बन गया अब ये हमने क्या लिखे थे अब देखते हैं कौन सा generator होगा अब देखो 6 को जब आप 6 से divide करोगे तो आपको generator क्या मिलेगा 1 अब 1 में क्या आगया आपके पास पूरा का पूरा क्या आगया by definition ये तो हो नी सकता maximalizer ठीक है अब ये देखते हैं ये किस से generator के मिला है हमको ये order कब मिलेगा अब देखो ये 2 को ये 2 जो है ये जो 6 है इसको हम क्या करेंगे 2 से divide कर देंगे तो हमको क्या मिलेगा यहाँ पर 3 मिलेगा कौन-कौन से element आएंगे एक तो 0 आगया next क्या आगया 3 आगया अब उसके बाद जो होगा वो 6 आजाएगा विजएड 6 में elements कौन से है 0, 1, 2, 3, 4, and 5 देखो जब 3 जो इससे multiply होगा तो 6 मिल गया तो model ओ 6 निका गया तो यहाँ पर मिझे 0 मिल गया जहाँ पर 0 मिल गया उसके बाद element क्या होते है repeat होने शुरू हो जाते है तो हमने क्या करना इसको जहीं खत्म करते है देखो यहाँ पर order देख सकते हो इसमें दो ही element है अब इधर की बात करते है तो देखो इस 6 को जब आप 3 से divide करोगे तो generator क्या मिलेगा आपको 2 मिलेगा यह 2 में देखो अब इस 2 को इधर multiply करते जाओ पहला element तो देखो 0 फिर क्या मिल गया? 2 मिल गया फिर क्या मिल गया? 4 मिल गया अब जिब 2, 3 के साथ multiply होगा तो 6 आगया है 6 model के तना आगया है? 0 0 होगया तो उसके बाद जो भी element होगे और repeat होने चुरू होजाए यहाँ पे हमको यह मिल गया है तो अब देखो इसमें कितने 3 elements आ रहे हैं तो यानि इसका order हमने order दिलका थी यह जो 1 है 1 देखो इसके 1 6 को जब हम 1 से divide करेंगे तो हमको क्या मिलेगा? क्या 6 मिलेगा? और 6 इसको 6 से through multiply करोगे तो यह multiple of 6 मल गया यानि हमारे पास एक ही element आएगा वो कौन सा होगा? अब हमको देखना है कि इन में से कौन से prime ideal है sorry कौन से maximal ideal है अब देखो 0 तो होगा नहीं देखो इसको हम आप बार बार तूप कर चुके है 0 क्यों नहीं होगा? 0 इसमें contain है ठीक है? और ये क्या है? Z6 में contain है लेकिन ये वाला सेट और ये वाला सेट क्या है? बराबर रही है और ना ही ये वाला सेट और ये वाला सेट क्या है? ये भी बराबर नहीं है तो ये 0 क्या है? maximal ideal नहीं हो सकता अगर मैं इधर बात करता हूँ यह वाला set इसमें contain है ठीक है और यह वाला set इसमें contain है z6 में लेकिन ना ही यह set दोनों बराबर है और ना ही यह set बराबर है तो यह क्या है maximal ideal नहीं होगा ठीक है अब यह वाला और यह वाला अब इसकी बात करते हैं देखो इससे उपर तो कोई ideal है ही नहीं इससे उपर तो कोई ideal है, यह वाला ideal by definition नहीं हो सकता, जो इन दोनों को contain करता हूँ, अगर इससे उपर कोई ideal है नहीं, जो इन दोनों को contain करता हूँ, तो यह जो ideal है, इससे यह generate हुआ, इससे यह generate हुआ, तो यानि जो 2 और 3 से generate हुए है, यह क्या हुए, आहाग दा maximal ideal in z6, ठी ठीक है, अब और कोश्र को थोड़ा complicated कर देते हैं, तो next है, z36, ठीक है, तो यहाँ पर देखो, z36 में क्या element होंगे, महरे पाल, 0, 1, 2, up to 0, 35, ठीक है, तो अब पहले n यहाँ पर हमको क्या दिया है, 36, तो इसकी prime factorization लेकि निकाल लेते हैं, तो इसकी prime factorization क्या बनेगी, 2 square, इसकी, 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 इसकी कि कितने क्या बनेगे मैकसिमल आज़ थीक है तो नकालने के लिए क्या करना है कि इसके कितने बनने हैं पलतों निकालन थाथ तो में हमको मिलेगा तो स्केर थी स्केरी स्केरत रहे अब है ऐनका जी सब्सक्राइब कर दो और इधर भी क्या किया पावर में एक एड़ कर दो कितना अगया थ्री इंटु थ्री तो हमको टूटल कितने इसके मिलेंगे इसके नो मिलेंगे एक तो एक हुग गया दो भी डिवाइड कर रहा है थीक है तीन भी कर रहा है चार भी कर रहा है छे भी कर रहा है थीक है नो भी कर रहा है थीक है उसके बाद बारा भी कर रहा है अठारा भी कर रहा है और च्छतिस भी कर रहा है थीक है तो गिलने ते हैं ए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो यह ही थे अब हमने क्या करना है इनने चक करना है कि कौन सा जो होगा वह maximal आइडल होगा तो सबसे पहले हमने क्या करना तो देखो उसके पाद वाला भी देखते हैं 12 भी देख लेते हैं 12 क्या 18 को डिवाइड करता है नहीं ठीक है लेकिन 12 क्या 36 को डिवाइड करता है 18 जो है 36 को डिवाइड करता है अंसर हां लेकिन क्या है 12 जो है 18 को डिवाइड निकर आं मतलब यहां से दो ब्रांचे से निकल जाएं एक साइड आपको लिखना होगा 18, एक साइड लिखना होगा 12, यह हम order लिख रहे हैं, इस बाग का क्या लखना है, यह नहीं कि 12 से जो generate होगा, वो बनेगा, ठीक है, इस बाग का क्या लखना है, अब देखो इस से lowest क्या बना है, 9, अब जो 9 है, क्या यह 12 को डिवाइड करेग करेगा, according to transitivity, 9 जो है, 36 को भी डिवाइड करेगा, अब next आ जाते है, 9 के बाद कौन साथ है, 6 है, 6 क्या 9 को डिवाइड करता है, नहीं, 6 12 को डिवाइड करता है, 6 18 को डिवाइड करता है, 6 36 को भी डिवाइड करता है, 6 9 को नहीं डिवाइड करता है, बाकी सभी को कुछ थैक है, दोको 6, 18 को भी डिवाइड कर रहा है, 12, 36 को, ट्रांसिटिव के वाढ़िंग, 6, 36 को डिवाइड कर रहा है, इधर से भी करोगे, तो भी कर रहा है, अब next आते हैं, 4, अब जो 4 है, क्या 6 को डिवाइड कर रहा है? नहीं, 9 को करेगा, नहीं, 12 को करेगा, yes, 18 को क पड़ेगा इसके मिच लिखना पड़ेगा अब दोता है अब देखो 4 के बाद आतार अब दोती आई सिक्स को भी मवरइक करेंगे नाइन लान इंडूब्स को को भी करेंगा तो हमने क्या किया 3 वूंद झारू सिक्स को भी माइट तक हमने क्या यह जितने भी जा रहे हैं, इन सभी को दिवाइड करेगा, ठीक है, अब 3 के बाद आ गया 2, 2 क्या 3 को दिवाइड करेगा, नहीं, मतलब इधर ब्रांच नहीं बनेगी, 2, 4 को दिवाइड करेगा, yes, 2, 6 को दिवाइड करेगा, हाँ, 2, 9 को दिवाइड करेगा, नहीं, तो पह अर्य र्र तुक है 6 को भी Divide कर रहा है 4 गो भी Divide करेगा 32록 ढम को भी Divide करेगा 2 को बीए अब उसके बाद 1 रहाँ को दिवाइद करेगा तो यानि मैंने यहां लिख लिया 1 ठीक है अब देख्ः क्वे हम इस तरह करने चाहिए था यहां इसको मैं काट देता हूं ठीक है अब इस ताहा लिख लिए यह जो है इस पर आ रहा है तू फोर को भी डिवाइड करेगा शिक्स को भी डिवाइड करेगा ठीक है ट्रांजिटिव के एकॉर्डिंग यह 12 अब यहां पर वन वन क्या इन सभी को करेगा तो 1 2 और 3 के नीचे आ ठीक है अब देखो अब क्या करते है जन्रेटर निकाल लेते हैं तो 36 को जब आप 36 से डिवाइड करोगे तो आपका जन्रेटर क्या आएगा वन यह आपके पास क्या आगया जैड थर्टी सिक्स तो यह तो मैक्सिमल आइडल हो ली सकता बाइड डेफिनेशन तो आप देख 3 मिलेगा ठीक है 3 से कौन से हो जाएंगे देखो 0 अब मल्टिप्लाई करते जाओ 3 फिर क्या आएगा 6 9 12 15 18 21 24 27 30 33 अब देखो 36 आगया वहाँ पे गया मॉडलो 36 लग रहा तो जीड़ है देख सकते हो कितने अलिमेंट है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो तस त्यारा बारा ठीक है तो बारा अलिमेंट आ रहे है और ही ओडर बन रहा है अब इधर आ जाए यह किसको रिप्रजेंट कर रहा है ओडर 18 देखो 36 को क्या करत देना 18 से डिवाइड देना तब आपको क्या मिलेगा तू मिलेगा ठीक है यहां पर भी आप लिख सकते हो इसके अलिमेंट ठीक है टू से मल्टिप्लाई करते जाओ जो जड़ 36 में अलिमेंट है उनके मों क्या बनेंगे 18 ठीक है तो यह एक्सरसाइज आपके लिए सो अब अब हमारा कोशन है कि maximal ideal कितने बनेंगे तो आप जैट डेन में यह जो डिवाइजर असारे इसारे के सारे क्या बनाएंगे आइडियल बनाएंगे अब आपको क्या निकालना अब देखो इसके नीचे जो आइडियल बना रहे है एक तो यह है एक यह ठीक है इसके उपर तो कोई आइडियल है नहीं जो इन दोनों को से जन्रے नकी any देखो तो यह ठीक है यह खीक है जितने भी आइडियल है नीचे आ रहे है ठीक है और नहीं नहीं आइडियल ल Geoffosweal लेकिन आखी दोनों ब़्राबर फ़र इसके उपर जो आइडियल है और ना ही यह बराबर है ठीक है तो by definition यह नीचे वाले तो हो नहीं सकते जितने भी बन रहें तो अब हम stuck कहां पर होगे यहां पर इससे उपर कोई ideal है नहीं ठीक है तो इससे उपर कोई ideal ही नहीं जो इनको contain करें तो यह जो इससे generate हुआ ideal और इससे generate हुआ ideal वो हमारे क्या होगा और दूसरा क्या होगा थ्री से generate होगा थ्री वाला मैंने लिखा है टू वाला आपके लिए exercise के लिए छोड़ दिया है ठीक है तो अब एक आपके लिए question है तो अब जैड फोर्टी नाइन ले लेता है ठीक है जैड फोर्टी नाइन तो एन हमारा क्या आ गया फोर्टी नाइन ठीक है तो इसको प्रड़क्ट ओफ प्राइम लिखेंगे तो क्या बनेगा seven square बन गया ठीक है तो देखो number of अगर मैं maximal ideal की बात करता हूँ number of maximal ideal कितने होंगे वो जो इसके जितने प्राइम डिवाइजर होंगे तो 49 के प्राइम डिवाइजर क्या है seven है वो एक ही है यहाँ पर लिखेंगे one अब कौन सा maximum ideal होगा इसमें ठीक है तो 49 के डिवाइजर लिखने एक तो 49 दूसरा क्या है seven यहां पने लिखने लिखने ना ओर ठीक है 49 को अब यहां पर देख सकते हो यह क्या order लिखा यह किस से जन्रेट होगा 49 को हमने क्या करना 49 से डिवाइज कर दिया तो यह one से जन्रेट होगा इसके बराबर बर गया उसका जन्रेटर क्या होगा 49 49 में हमको क्या मिलेगा सिरफ अडेटिटी मिलेगी अब इस जब 49 को हम seven से डिवाइट करेंगे जन्रेटर हमको क्या मिल गया seven इसमें कौन से element आएंगे जीरो seven 14 21 28 35 42 अब 42 के बाद देखो क्या आजाएगा 49 आएगा तो 49 आएगा तो मॉडला 49 ले रहे हैं तो हमारे पास क्या आजाएगा जीरो तो उसके बाद element क्या होएगा रिपीट होने चुनों जाए तब 42 तरकी लिखेंगे तो काउंट कर सकता है एक दो ती चार पांट छे साथ तो साथ मन रहे हैं अब देखो ये इसमें कंटेन है ठीक है ये जो 49 से जनरेट हुआ है वो इसमें कंटेन है और ये जो है इस इसको कंटेन करता हूँ ये बाइडेफिनेशन मेक्सिमल आइडियल हो नहीं सकता तो यानि ये जो हमारा है ये क्या बनेगा इसमें मैक्सिमल आइडियल बनेगा तो हेर गमेक्सिमल आइडियल इन जैड़ 49 इस जनरेट के से होगा इससे 7 से ठीक है ये क्या होगा 0, 7, 14, 21, 28, 35, 42 ठीक है अब क्या करना आपने आपके लिए कोश्चन है ठीक है तो ये आपके लिए होमबर्क है है कि जैड़ 16, 16 वाला आपने किया है कि नहीं किया है फ़रो जैड़ हम दे रहे हैं जैड़ 18 इसके आपने क्या करना है एक तो पहले टोटल आइडियल बता दे नौटल नंबर आइडियल कितने होंगे दूसरा टोटल नंबर आउडियल मैक्सिमल आइडियल पीसा विच वन इस मैक्सिमल आइडियल ये तीन चीज़े आपने बताने है अगर आपने ये वीडियो पूरा देख ले किया है तो इसका आंसर मुझे कमेंट बोक्स में लिखना है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगए तो प्लीस लाइक शेर एंड सस्काइब और जादा से जादा बच कैसे निकालने है और को कितने प्राइम आइडियल होंगे और कौन-कौन से होंगे इसके बारे में पढ़ेगे ठीक है तो आज के लिए बस इतना ही थैंक्यू पर वाचिंग देस वीडियो